दोस्तों, कुछ दिनों पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि फ़्लिपकार्ट से अगर आप कोई भी सामान यहाँ पे परचेज़ करते हैं और वो अंडर वारंटी में है और बीच में ही जैसे मान लीजिए एक साल का वारंटी है और छः महीने, सात महीने, आठ महीने चलने के बाद कुछ उसमें प्रॉब्लम आता है तो उसे किस तरीके से रिप्लेस कर सकते हैं, यानी warranty claim कर सकते हैं। और ऐसा ही मैंने इसलिए बताया था क्योंकि मैंने कुछ साल पहले यहाँ पे एक ईयरफोन ख़रीदा था और वो मेरे अंडर वारंटी में था और आठ महीने के बाद वो उसका माइक ख़राब हो चुका था, तो उसको मैंने warranty claim करके नया यहाँ पे मंगवाया था। तो मैंने सोचा कि ये प्रॉब्लम और भी लोग यहाँ पे फेस कर रहे होंगे तो इस पे एक वीडियो बनाना चाहिए। तो वीडियो मैंने बनाया था और उसमें पूरा डिटेल बताया था कि किस तरीके से आपको अप्लाई करना है। तो ये उसका दूसरा पार्ट है दोस्तों। अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा तो उसमें मैंने कंप्लीट प्रोसेस बताया है कि आपको किस तरीके से कंपनी के पास यहाँ पे ईमेल करना है, किस ईमेल आईडी पे ईमेल करना है, इनवॉइस कैसे डाउनलोड करना है, यानी कंप्लीट प्रोसेस बताया था। और ऐसा इसलिए क्योंकि फिर से मैंने एक ईयरफोन ख़रीदा है बोट का और उसका माइक फिर से काम नहीं कर रहा है और अभी भी चार महीने बचे हुए वारंटी के, तो मैंने सोचा इसको क्लेम करके एक लाइव प्रोसेस के साथ यहाँ पे वीडियो बनाया जाए। तो उसमें मैंने कंप्लीट प्रोसेस बताया है, तो उस वीडियो को देख लीजिए। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आई बटन पे क्लिक करके भी आप उस वीडियो को देख सकते हैं। लेकिन ये पार्ट टू वीडियो है, तो ध्यान रखिए उस वीडियो को देखने के बाद ही इसको देखिए, तभी आपको ये समझ में आ जाएगा। और ये पार्ट टू इसलिए बनाना पड़ रहा है क्योंकि जैसे ही मैंने उसमें ईमेल करना बताया था तो उस ईमेल का रिप्लाई बहुत से लोगों के पास आ चुका है। तो अब उनको क्या करना है पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ, तो चलिए जान लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं ये है मेरे पास ईमेल आईडी, जिस ईमेल आईडी से मैंने ईमेल किया था। और ये मैं ऊपर आता हूँ और यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने ईमेल किया था उनको, डियर सर मैडम, जो भी अपना कंप्लेन था यहाँ पे देख सकते हैं। मैंने बताया था कि मैंने एक ईयरफोन ख़रीदा है, वो वर्क नहीं कर रहा है, मुझे warranty claim करना है, रिप्लेस चाहिए, यानी दूसरा प्रोडक्ट चाहिए। उसके बाद मैंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर डाला। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं प्रोडक्ट का इनवॉइस यहाँ पे मैंने डाला। तो अगर आपका इनवॉइस खो चुका है तो उस पर भी वीडियो बना रखा है कि किस तरीके से डाउनलोड करना है, सब कुछ बताया है, तो उसको देख लीजिए। तो उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं इसका रिप्लाई आ चुका है। और यहाँ पे एक मेरे सब्सक्राइबर ने कमेंट भी किया था कि भाई हमारा ईमेल का रिप्लाई आ चुका है, एक फिर से वीडियो डेडिकेटेड बनाइए, तो ये मैं बना रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं रिप्लाई तो आ चुका है। तो अब आगे आपको क्या करना है जान लीजिए। अब जैसे मान लीजिए दोस्तों देख सकते हैं ये है हमारा रिप्लाई आया हुआ है। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे एक लिंक दिया होगा उन्होंने, यहाँ पे देख सकते हैं उन्होंने अपने वेबसाइट का या फिर किसी का भी लिंक दिया है। यहाँ पे देख सकते हैं below is the link to our customer service portal, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। आपके पास भी एक लिंक आया होगा, उस पर आपको क्लिक करना है। आप चल जाएंगे इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहाँ पे इस प्रोडक्ट के बारे में पूरा डिटेल तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ इसके सर्विस सेंटर के बारे में भी जानकारी मिलेगा। जैसे मान लीजिए आप मुंबई से हैं, दिल्ली से हैं, तो ये तो था ऑनलाइन आपने अप्लाई कर दिया, ईमेल उनको भेज दिया, लेकिन आपको फिजिकली उस यहाँ पे सर्विस सेंटर में जाके आपको नया ईयरफोन लेना है और पुराना वाला सबमिट करना है। यही आपको बताने वाला हूँ कि आपको कैसे करना है। यहाँ पे देख सकते हैं इस वेबसाइट पे आएंगे तो यहाँ पे हो सकता है आपको यहाँ पे डायरेक्ट आए तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाए। तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन भी आ सकता है कि जैसे मान लीजिए आपका कौन सा हेडफोन है उसको आप सेलेक्ट करेंगे तो डायरेक्ट ऑप्शन आ जाएगा, लेकिन वो ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपको यहाँ पे नीचे जाना है। यहाँ पे देख सकते हैं सर्विस सेंटर, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने शहर को सेलेक्ट करना है, तो मैं दिल्ली से हूँ तो यहाँ पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं एक यहाँ पे एक एड्रेस है जो मेरे नियर बाई है, तो मैं इसी पे यहाँ पे क्लिक करता हूँ। आपके जो भी नियर बाई यहाँ पे सर्विस सेंटर है, सबसे पहले आपको यहाँ पे कॉल करना है और आपको यहाँ पे अपना पुराना ईयरफोन लेके वहाँ पे विजिट करना है और वहाँ पे वो चेक करेंगे कि आपका ईयरफोन ख़राब है या नहीं, और वहाँ पे ये भी चेक करेंगे कि आपका ईयरफोन कहीं से टूटा तो नहीं है, फूटा तो नहीं है। यानी उनका warranty claim करने का प्रोसेस ये है कि आपका ईयरफोन टूटा नहीं होना चाहिए, बस डिफेक्ट होना चाहिए। जैसे मान लीजिए माइक नहीं ख़राब कर रहा है या फिर ईयरफोन से आवाज़ नहीं आ रहा है, लेकिन टूटा या जला ये सब नहीं होना चाहिए। अगर ये सब होगा तो वहाँ पे warranty claim नहीं होगा, लेकिन जेन्युइन प्रॉब्लम होगा तो वहाँ पे warranty claim हो जाएगा। तो ये तो वीडियो का दूसरा पार्ट है, आपको ये प्रोसेस फॉलो करना है। मैं वीडियो का तीसरा पार्ट भी बनाऊंगा या फिर एक कंप्लीट वीडियो ही बनाऊंगा जिसमें मैं खुद सर्विस सेंटर में जाऊंगा और अपना ईयरफोन यहाँ पे एक्सचेंज करके यानी रिप्लेस करके, आप ये भी बोल सकते हैं warranty claim करके लाइव उस वीडियो को दिखाऊंगा। मैं यहाँ पे सर्विस सेंटर जाऊंगा तो उसका भी वीडियो रिकॉर्ड मैं करूंगा, कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा, तो उस वीडियो का भी आप वेट कीजिए। अभी आपको इतना ही करना है। अगर आप चाहते हैं जाना तो आप अपने नियर बाई जो भी यहाँ पे सर्विस सेंटर है वहाँ पे विजिट कर सकते हैं, लेकिन आपको पुराना वाला ईयरफोन और साथ में इनवॉइस का फ़ोटोकॉपी लेके जाना है साथ में, ताकि वो चेक कर सके। तो इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। और वेट कीजिए तीसरे पार्ट का, तीसरा पार्ट फाइनल पार्ट होगा, उसमें मैं यहाँ पे रिप्लेस करके लाइव आपके सामने अपना नया ईयरफोन भी दिखाऊंगा और पुराना वाला उन्हें देते हुए भी दिखाऊंगा। तो अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching.